Hey everyone, welcome back to my channel in zibscreations. मैं आपके लिए यहाँ पर नए आइडियाज़ लेके आई हूँ। तो यहाँ पर जो भी आइडियाज़ है मेरे सारा waste material से है, जिस तरीके से बॉटल होती है या कुछ और सामान, कुछ भी ऐसा ऐसा सामान होता है जो हमारे पास ऐसा ही पड़ा रहता है, खाली होने के बाद हम उनको फेंक देते हैं। तो उनको फेंकने की बजाय अगर हम उनको अच्छे से सही तरीके से अगर use करते हैं तो हमारा घर बिल्कुल ही अच्छा ऑर्गेनाइज रहता है या फिर डेकोरेट रहता है। आप जिस तरीके से उनको use करना चाहो वैसे आप उनको use कर सकते हो।
हम जब भी आइसक्रीम लेके आते हैं तो कई बार इस तरीके से कुल्हड़ में आइसक्रीम लेके आते हैं। देखिए वडीलाल की आइसक्रीम है, तो इस तरीके से मेरे पास ये कुल्हड़ इकट्ठे हो गए थे, तो आज हम इन कुल्हड़ का ही reuse करेंगे। और साथ साथ में मेरे पास एक ये ट्रे है, तो ट्रे भी मैंने पिछले वीडियो में आपको बनाना बताया था कि किस तरीके से इस ट्रे को भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर इस ट्रे के अंदर देखिए मेरे तीन कुल्हड़ आ रहे हैं, तो मैं तीन कुल्हड़ को लगा लूँगी। और जो वडीलाल वाला नाम है आप पीछे की तरफ कर सकते हो या वहाँ पर आप कुछ लगा के उसको डेकोरेट भी कर सकते हो। मैं इसको नॉर्मली उसका पीछे की तरफ करते हुए इसको डेकोरेट कर लिया है। अब आप देखिए इसके अंदर आप अपने फ्लावर डाल के इसको अच्छे से डेकोरेट कीजिए। तो देखिए ट्रे के साथ हमारा कितना अच्छा इसका लुक आ रहा है। तो मुझे तो इसका काफ़ी अच्छा लग रहा था, देखने में भी काफ़ी बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो मैं इन कुल्हड़ का use कर रही हूँ। साथ साथ में मेरे पास तीन कूलर और पड़े हैं, तो मैं ऐसी ट्रे एक और बनाते हुए ऐसे कूलर को डेकोरेट कर लूँगी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट आइडिया है कि मेरे पास यहाँ पर एक ये मेडिसिन का बॉक्स है। तो मेडिसिन इसमें से खाली हो गई थी, तो उसके बाद ये मेडिसिन का बॉक्स ऐसे ही पड़ा था, तो मैंने कहा चलो इसको ही reuse कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं जो इसके ऊपर का जो कवर है मैं इसको ऊपर अंदर की साइड डाल रही हूँ, ताकि यहाँ पर इसका जो बेस है वो काफ़ी अच्छा हो जाए, मोटा बन जाए और जो डब्बा है वो बिल्कुल मजबूत सा बन जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पर साथ में ये वॉलपेपर लिया है। अगर आप यहाँ पर इसको कलर करना चाहो या सिंपल भी अगर रखना चाहते हो तो आप इसको सिंपल भी रख सकते हो। तो मैं यहाँ पर इसमें ये कवर कर रही हूँ ताकि देखने में थोड़ा ये अच्छा लगे। तो मैंने यहाँ पर जितना भी देखिए इस तरीके से इसका कवर कटिंग कर ली है और कटिंग करने के बाद जिस तरीके से हम गिफ्ट पैक करते हैं बस उसी तरीके से हमें इसके ऊपर इसको रैप कर देना है। तो बिल्कुल ही आसान तरीका होता है ये, तो इसको तो कोई भी इजीली आराम से कर सकता है, तो ज़्यादा हार्ड नहीं होता ये वाली प्रोसेस, आप इजीली इनको कर सकते हो। आपको बस जितना बड़ा बॉक्स लेना है उसके अकॉर्डिंग आप बॉक्स ले लीजिए और उसके अकॉर्डिंग ही आप यहाँ पर पेपर को कट कर लीजिए। मैंने यहाँ पर सिंपल सी ये पेपर कट किए, ये आपको मार्केट में दस रुपये की शीट इजीली मिल जाएगी। कहीं भी आप लेना चाहो तो वहाँ पर आप कह सकते हो कि वॉलपेपर शीट या फिर आप यहाँ पर जो गिफ्ट पेपर शीट होती है वो कहकर भी आप इस पेपर को ले सकते हो। क्योंकि काफ़ी बार मेरे पास कमेंट आते हैं कि आप इनका लिंक सेंड करो, तो यहाँ पे मैंने कोई ये ऑनलाइन नहीं मंगाया था, मैंने यहाँ पर जो नॉर्मल स्टेशनरी की शॉप होती है वहीं से मैंने ये पेपर को परचेज किया है। तो आप भी वहाँ से जाके नॉर्मल आप पेपर बोल के इस तरीके के पेपर को आप बाई कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए इतने बातों बातों में हमारा बॉक्स बन के रेडी हो गया है। अब देखिए मैं अपने यहाँ पर इस तरीके से किचन एरिया में आप इसको use कर सकते हो। तो किचन एरिया में मैं यहाँ पर जितने भी इस तरह के मसाले के बॉक्सेस होते हैं आप इन बॉक्सेस को इस तरीके से रख के अपने किचन को इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हो। तो इसमें कुछ भी हमें काम ज़्यादा करना नहीं होता है। और या फिर आप क्या कर सकते हो, बच्चों के जो स्टेशनरी का सामान है उनको भी आप उनकी टेबल पे इस तरीके से रख के उनको ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हो। तो ये बिल्कुल छोटा सा आइडिया था। आप किसी बॉक्स को चाहे डेकोरेट करके लगाइए या फिर आप सिंपल भी इस तरीके से बॉक्स को बिना डेकोरेट किए भी इनको यूज़ कर सकते हो। तो देखिए हमारा यहाँ पर एक छोटा सा organizer बन के बिल्कुल रेडी है। अब आप चाहे इसको किचन में यूज़ कीजिए या फिर अपने यहाँ पर स्टडी टेबल पे यूज़ कीजिए या फिर कहीं भी इसको यूज़ कर सकते हो। हम क्या करते हैं कि इन बॉक्सेस को इस तरीके से वेस्ट समझकर फेंक देते हैं, लेकिन इस तरीके के बॉक्सों को आप यहाँ पर बिना पैसे खर्च किए आप organizer बना सकते हो। हम मार्केट से ऐसे organizer लेके आते रहते हैं, तो उनको लाने की बजाय आप इस तरीके से यूज़ कीजिए। उसके बाद देखिए मेरा नेक्स्ट आइडिया है कि यहाँ पर हमारे पास कॉम्पैक्ट होते हैं, तो ये कॉम्पैक्ट तो आज टूट के ही अपना आप ही इसका जो मिरर था वो निकल गया था। और पहले भी देखिए मैंने दो कॉम्पैक्ट में से इस तरीके के मिरर को निकाल लिया था। अब आज इसमें से भी मैंने यहाँ पर निकाल लिया है, तो मैंने कहा आपके साथ ये आइडिया ज़रूर शेयर करूँ। अब मैं उसके बाद इन मिरर का क्या करूँगी कि इन मिरर को मैं यहाँ पर आगे आने वाले वीडियोज़ में यहाँ पर वॉल डेकोर का एक आइडिया बनाऊँगी, तो उसी के साथ मैं आपको यहाँ पर इसका आइडिया शेयर करूँगी कि कैसे मैं इन मिरर को use करती हूँ। उसके बाद देखिए अगर आपके पास इस तरीके की लेस है, मेरे पास ये अनारकली कुर्ती थी जिसका अब बिल्कुल भी ट्रेंड नहीं रहा, तो मैंने यहाँ पर अनारकली कुर्ती को बिल्कुल एक दूसरे लहंगे में चेंज कर लिया था। तो इसके ऊपर देखिए इस तरीके की लेस है, तो उन लेस पे मैंने काफ़ी मिरर तो उतार लिए थे, मुझे जैसे जैसे ज़रूरत पड़ी थी। अब काफ़ी मिरर देखिए है इसके अंदर, तो ये इजीली इसमें से उतर सकते हैं। अगर आपकी लेस बिल्कुल भी वेस्ट है, आप कहीं भी लेस का यूज़ नहीं करना चाहते, तो इनमें से आप मिरर को निकाल के use कर सकते हो। और इन लेस को अगर कहीं आपको use करनी होती है तो आप मिरर की जगह आपके पास अगर कोई भी स्टोन बटन है तो वो भी आप लगा के डेकोरेट कर सकते हो। देखिए इस तरीके से मिरर या स्टोन वगैरह आप अपने पुराने कपड़ों में से उतार के अपने diy करने के लिए रख सकते हो। नेक्स्ट आइडिया हमारा यहाँ पर देखिए जो भी कलर लेके आते हैं उन कलर की इस तरीके की बॉटल्स खाली हो जाती है। तो मैंने इनको अच्छे से वॉश कर लिया है। मैंने रात भर इनको भिगो के रख दिया था ताकि इजीली ये मेरे से वॉश हो जाए। देखिए मैं यहाँ पर ये मेरी बेटी का कलर है, कुछ इसमें से बॉटल खाली हो गई थी और यहाँ पर मैं एक्रेलिक कलर लेके आई थी उस और मैं भी अपने यहाँ पर diy करने के लिए एक्रेलिक कलर use करती हूँ, तो उनमें से मेरी बॉटल खाली हो गई है। तो ये कुछ बॉटल मैंने सिंगल मंगाई थी, जो कलर ख़त्म हो जाते हैं तो वो मंगा लेती हूँ, तो वापस उसी में से इन बॉटल को डाल देती हूँ। कुछ देखिए ये गोल्डन सिल्वर अलग से लेके आते हैं, इसमें नहीं आते, तो कुछ उनकी भी बॉटल है। तो इस तरीके से सारी बॉटल जितनी भी थी मैंने यहाँ पर बॉटल्स को ले ली है। अब इन बॉटल को आप अच्छे से वॉश कर लीजिए और वॉश करने के बाद आपके पास जितना भी यहाँ पर diy सामान है, यहाँ पर आपके पास जितने भी सामान है उन सामान को आप इस तरीके से बॉटल में ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हो। क्योंकि पाउच में कभी-कभी पाउच फट जाता है या निकालते वक्त गिर जाते हैं तो कुछ सामान हमारा नीचे गिर जाता है और हमें पता भी नहीं चलता।
और पाउच में से संभालना भी मुश्किल होता है, तो उन पाउच को आप इस तरीके से यहाँ पर इन बॉटल को यूज़ करते हुए इन बॉटल में ऑर्गेनाइज़ कीजिए। और आपको यहाँ पर ये बॉटल है वो ट्रांसपेरेंट भी है, तो आप इनको इजीली भी देख सकते हो कि कौन सी बॉटल में कौन सा सामान है। तो यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं करना, बिल्कुल बॉटल में ऑर्गेनाइज करते हुए इन बॉटल को अच्छे से आप इनको रख सकते हो। और यहाँ पर इन बॉटल्स को रखने के लिए देखिए सामान आपको दिख रहा होगा, सारा सामान इसमें से दिख रहा है। इन बॉटल को रखने के लिए अगर आपके पास ऐसा बॉक्स खाली हो गया है तो इन बॉक्स में ही आप ऑर्गेनाइज करके वापस से रख लिए, लेकिन मेरे पास अभी तक बॉक्स पूरा खाली नहीं हुआ है। तो मेरे पास एक ही प्लास्टिक का बॉक्स है यहाँ पर, जिसमें हम यहाँ पर मिठाई या बिस्किट लेके आते हैं, तो इस तरीके के बॉक्सेस आते हैं, तो उन्हीं बॉक्सेस को मैं यहाँ पर इसको यूज़ कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से आप सारे सामान इसके अंदर डाल सकते हो। अभी भी काफ़ी स्पेस है, जैसे जैसे अगर बॉटल खाली होती रहती है तो वैसे वैसे आप इन सारी बॉटल्स को इसके अंदर डाल के रख सकते हो। और या फिर साथ में आप अगर और कुछ craft का सामान डालना चाहते हो तो वो भी आप इस बॉक्स में डालते हुए पूरा एक बॉक्स आप यहाँ पर craft का रेडी कर सकते हो। तो मैं यहाँ इसके लिए स्पेस छोड़ रखा है कि जब भी और कोई बॉटल खाली होएगी तो उस बॉटल के अंदर मैं यहाँ पर सारे यहाँ पर अपनी बॉटल को इस बॉक्स में डाल लूँगी। देखिए बहुत ही ईजीली तरीका था, कुछ भी नहीं करना हमें यहाँ पर, ना इनको डेकोरेट किया ना कुछ पैसे खर्च किए, और बिना किसी खर्च के ही हमारा यहाँ पर एक organizer बन के रेडी हो गया है। और सारे सामान के अच्छे अच्छे यहाँ पर लिड भी है, तो कोई भी सामान आपस में यहाँ पर एक दूसरे से मिलेगा भी नहीं और हमारा सारा सामान इजीली निकल जाएगा। नेक्स्ट आइडिया देखिए हमारा यहाँ पर इन जो हमारे शादी के कार्ड होते हैं काफ़ी इकट्ठे हो जाते हैं, उन शादी के कार्ड के साथ है। तो इन कार्ड से आज हम बहुत ही अच्छा diy बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर जो प्लेन पार्ट है उस प्लेन पार्ट को हम निकाल लेंगे, प्रिंटेड पार्ट नहीं निकालेंगे। यहाँ पर जो भी प्लेन पार्ट है उस प्लेन पार्ट को हम निकाल लेंगे। पीछे का जो पार्ट होता है वो पूरा प्लेन होता है, तो पीछे के पार्ट को मैं यहाँ पर निकाल लूँगी और जो फ्रंट पार्ट है उस फ्रंट पार्ट को हम साइड में कर देंगे। आप यहाँ पर फ्रंट पार्ट का भी यूज़ कर सकते हो। देखिए मैंने इसको कटिंग कर ली है। अब जो ये फ्रंट पार्ट है ना, आप यहाँ पर पीछे की तरफ ना यूज़ करते हुए प्लेन पार्ट को आप यूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पर किस तरीके का बॉक्स होता है उस बॉक्स को कवर करना होता है या फिर और कुछ भी organizer बनाना होता है या बच्चों को बनाने होते हैं, तो आप इसमें प्लेन शीट का यूज़ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर देखिए जो ये ऊपर से एक्स्ट्रा पार्ट था, इस एक्स्ट्रा पार्ट को मैं कट कर दूंगी और कट करने के बाद जो हमने ऊपर वाला पार्ट कट किया था उस ऊपर वाले पार्ट को इसके साथ पेस्ट कर देंगे। छोटा वाला पीस है, उन छोटे वाले पीस पे हम यहाँ पर इसमें तीन तरफ से इसकी तरफ ग्लू लगा लेंगे और ग्लू लगाने के बाद हम इसी के ऊपर इसको पेस्ट कर देंगे। तो हमारा यहाँ पर देखिए इसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद अब जो भी हमारे इसको पहले ड्राई करने देंगे, ड्राई हो रहा है तब तक यहाँ पर जो भी हमारी एक्स्ट्रा कटिंग है उस एक्स्ट्रा कटिंग को हम कट कर लेंगे और साथ साथ में जहाँ ऊपर की साइड है वहाँ से मैं थोड़ी हल्की सी इसको गोलाई में शेप दे लूँगी ताकि इसका जो लुक है वो थोड़ा सा अच्छा लगे। देखिए हमारा यहाँ पर एक ही छोटा सा शादी का कार्ड सा बनके बन के बिल्कुल रेडी हो गए हैं। अब आपको कहीं भी शादी में अगर शगुन देना हो तो आप इस तरीके के पाउचेज़ में डाल के दे सकते हो। ये पाउचेस बस है उन तभी आप use कर सकते हो। वैसे आप अगर बनाना चाहो तो बना सकते हो, लेकिन यहाँ पर इस तरीके के अर्जेंट में हमें चाहिए होता है और हमारे पास अगर कोई भी शादी का कार्ड नहीं है, शॉप बंद हो गई है या कुछ भी रीज़न हो सकता है, तो उस टाइम में आप क्या कर सकते हो, आप अपने घर पे ही इस तरीके के पाउच बना के इस तरीके से आप इसको रेडी कर सकते हो। देखिए आप इसमें इजीली हमारे यहाँ पर पैसे भी इसके अंदर आ गए हैं। आने के बाद अगर आपके पास वो स्टिकर है तो आप use कर सकते हो, वरना इस तरीके की डोरी लेते हुए आप यहाँ पर इसके अंदर इसको बंद कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हमारी नोट लग गई है। लगने के बाद ये बिल्कुल सेट है और इसको हमें यहाँ पर इसको अच्छे से इसको लॉक कर देना है। और चाहो तो आप आगे फ्रंट की तरफ कोई भी शादी के कार्ड के ऊपर कई बार गोल्डन सा हम कुछ बहुत सा आता है या फिर आपके पास कुछ भी स्टोन है तो आप उससे भी डेकोरेट कर सकते हो। या फिर क्या होता है कि हमारे पास ये दूसरे जो कार्ड होते हैं शादी के, उसमें इस तरह की बॉर्डर होती है, या तो आप उनका डिज़ाइन भी डालते हुए इसको पेस्ट करते हुए इसको बना सकते हो। मैंने यहाँ पर इसको सिंपल ही रखा है, बिल्कुल एक कुछ भी नहीं किया। तो आप इसको इस तरीके से बॉर्डर का डिज़ाइन डाल सकते हो, या फिर इसमें कई बार इस तरीके की नेट आती है इसके कार्ड के अंदर ही, तो आप यहाँ पर उस कार्ड को भी यहाँ पर इसके साथ लगा सकते हो डिज़ाइन करने के लिए। तो अगर आपको मेरे आज आइडिया अच्छे लगे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कौन सा आइडिया आपको बेस्ट लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।